हेलो दोस्तों, मैं Indresh अपने YouTube channel Indresh GS classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, हम लोगों की जो है करंट अफेयर पाँच बजे करंट अफेयर की क्लास चलती है, ठीक। तो आज हम लोग 401 क्वेश्चन से कहाँ तक चलेंगे, 475 तक। कल तक हम लोग 550 या 540 क्वेश्चन के आसपास अटेम्प्ट कर लेंगे क्वेश्चन को, ठीक है। चलिए आज का पहला और हमारी जो सुबह वाली क्लास है, सुबह हम लोग बायो की बायो की एक क्लास और बची है, कल फिनिश हो जाएगी बायो, बायो उसके बाद इको, उसके बाद सबका रिवीजन, जितना कराया गया उसी का रिवीजन किया जाएगा, ठीक है। चलिए चलते हैं, आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है 401, हाल ही में एलन मस्क ट्विटर को कितने बिलियन, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग याद रखेंगे इसको, ठीक है। एलन मस्क, ठीक है, ट्विटर के कितने बिलियन खरीदने का घोषणा किया, बताइए कितने, चौवन बिलियन में, चौंतीस या चौहत्तर या बताइए चौवालीस, कौन सा ऑप्शन सही है? तो हमारा ए पार्ट है, ठीक है। एलन मस्क, एलन मस्क किसके हैं, स्पेस एक्स। एलन मस्क जो है, एक मिनट मास्क हो जाएगा, एलन मस्क किसके हैं, स्पेस एक्स, ठीक, space X and space X और किसके हैं बताइए, स्पेस एक्स के सीईओ हैं, ठीक है। स्पेस एक्स के क्या हैं, सीईओ हैं, ठीक। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 402 बताइए। क्वेश्चन नंबर 400 देखिए, हाल ही में विश्व बौद्धिक संपदा दिवस किस तिथि को मनाया जाता है, बताइए। बौद्धिक संपदा दिवस किस तिथि को मनाया जाता है, 402। तो ये हमारा कब मनाया जाता है, 26 अप्रैल को क्या मनाते हैं, विश्व बौद्धिक संपदा दिवस, याद रखेंगे ना आप लोग, 26 अप्रैल को विश्व बौद्धिक संपदा दिवस। 10 को बताइए, 10 जनवरी को क्या मनाया जाता है, तो विश्व Hindi दिवस मनाया जाता है, ठीक है, विश्व Hindi दिवस। ये सारी चीज़ें आप लोग याद रखेंगे, ठीक है, Hindi दिवस के रूप में मनाया जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 403 बताइए। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर, केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम के दूसरे संस्करण का उदाहरण कहाँ किया, तो ये हमारे क्या हैं, खेल मंत्री हैं, ठीक है, क्या है, खेल मंत्री हैं, ठीक। दूसरा जो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम हुआ था वो कहाँ हुआ था, बंगलुरु, बंगलुरु के कर्नाटक, कर्नाटक की क्या है, कैपिटल है कहाँ, बंगलुरु, ठीक है, वहीं पे हुआ था जो है हमारे खेल मंत्री अनुराग ठाकुर जी ने इसका क्या किया था, उद्घाटन किया था, ठीक। इसमें जीता विजेता कौन रहा था, तो विजेता रहा था जैन यूनिवर्सिटी, ठीक है, जैन यूनिवर्सिटी जो कहाँ की है, ये बंगलुरु की ही है, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 404 <clears throat> बताइए, हाल ही में यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की ने किस देश के राष्ट्रपति रूस के लिए आतंकवाद का प्रायोजक राज्य टैग की मांग की है, बताइए। रूस के लिए आतंकवाद के प्रायोजक राज्य के टैग के रूप में मांग की है, बताइए। 404 का, तो 404 का हमारा क्या हो जाएगा, ए पार्ट, अमेरिका ने, ठीक है, कौन सा, अमेरिका, ठीक, अमेरिका के बारे में बताइए आप लोग, अमेरिका की राजधानी कहाँ है? कैपिटल वाशिंगटन डीसी है, ठीक है, वाशिंगटन डीसी है। यहाँ के राष्ट्रपति कौन है बताइए? जो बाइडेन है। राष्ट्रपति कौन है? तो जो बाइडेन जी हैं। कौन है? जो बाइडेन जी, याद रखिएगा आप लोग। कौन है? जो बाई बाइडेन जी। उपराष्ट्रपति कौन है? उपराष्ट्रपति कौन है? उपराष्ट्रपति बताइए तो कमला हैरिस जी हैं, ठीक है, कमला हैरिस जी हैं, याद रखिएगा, ठीक है, हैरिस जी। ये सारी चीज़ें आप लोगों को याद होनी चाहिए। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 405। हाल ही में जारी वर्ष 2021 की सिप्री की रिपोर्ट के मुताबिक भारत को सैन्य खर्च के मामले में कौन सा स्थान मिला है बताइए। 405 का सैन्य पे मतलब सेना पे सबसे ज़्यादा खर्च कौन सा देश करता है और भारत का इसमें कौन सा स्थान है बताइए। तो हमारा तीसरा स्थान है। सबसे ज़्यादा कौन करता है? तो यूएसए प्रथम स्थान है, ठीक है। प्रथम पे कौन है? यूएसए है। और द्वितीय पे कौन है? चीन है। चीन दूसरे स्थान पे जो सेना पे सर्वाधिक खर्च करता है और भारत हमारा जो है तीसरे स्थान पे है जो सेना पर सर्वाधिक खर्च करने वाला तीसरा देश है, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 406 बताइए। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। आप लोग इसी तरह से क्या करेंगे, सपोर्ट को बनाए रखिए, ठीक है। हाल ही में किस देश के पूर्व राष्ट्रपति मवाई किबाकी का 90 वर्ष की उम्र में निधन हो गया बताइए। मवाई किबाकी का 90 वर्ष की उम्र में क्या हो गया? निधन हो गया। तो 406 का कौन सा हो जाएगा? ए पार्ट, केन्या। केन्या के क्या थे? राष्ट्रपति थे। केन्या की राजधानी कहाँ है? नैरोबी है, ठीक है, नैरोबी। यहीं पे हमारा हेडक्वार्टर किसका है बताइए? तो यू एन ई पी का, यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम का है, ठीक है। यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो नैरोबी में। ये चीज़ें आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। चलिए चलते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 407 बताइए। क्वेश्चन नंबर 407, हाल ही में कौन सी नीति आयोग के नए उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किए गए हैं बताइए। नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी बताइए? तो एक जनवरी, एक जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना हुई थी, ठीक है। इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? तो वर्तमान जो भी पीएम रहते हैं वो हमारे क्या होते हैं? अध्यक्ष होते हैं। तो वर्तमान में कौन है? नरेंद्र मोदी जी, ठीक है। और इसके उपाध्यक्ष कौन बने बताइए? तो इसके उपाध्यक्ष बने हैं जो सुमन बेरी जी। कौन बने? उपाध्यक्ष सुमन बेरी जी, ठीक है। कौन बने? सुमन बेरी जी, याद रखिएगा, ठीक। चलिए तो हमारा डी पार्ट क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। डी पार्ट क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। परमेश्वरन अय्यर इसके क्या बने हैं? सीईओ बने हैं, ठीक है। सीईओ कौन बने? परमेश्वरन अय्यर जी। चलिए 408 का बताइए, प्रतिवर्ष दुनिया में विश्व पुस्तक दिवस कब मनाया जाता है? विश्व पुस्तक दिवस कब मनाया जाता है? 408 का बताइए, जल्दी बताइए। 408 का तो हमारा कब? 23 अप्रैल को विश्व पुस्तक दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। 24 अप्रैल को क्या मनाया जाता है बताइए? 24 अप्रैल को पंचायती राज दिवस, ठीक है, पंचायती राज दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है, पंचायती राज दिवस के रूप में मनाया जाता है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 409 बताइए।
बताइए जल्दी। हाल ही में किस पी किस किसे पीएम मोदी के नए प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है? जल्दी बताइए। 409 का देख रहे हैं हम कौन कौन बता रहा है, ठीक है। बहुत मेहनत लगती है आप लोगों को वीडियो लाइक देखिए, देखने को तो देखते हैं आप लोग 4 से 5 हज़ार, लेकिन जो है लाइक बहुत कम आता है, ठीक। तो लाइक का आज टारगेट हमारा रहेगा 1000 प्लस, ठीक है, 1000 प्लस आप लोग लाइक का टारगेट रखते हैं। चलिए बताइए, हाल ही में जो है किसे पीएम मोदी के जो वैज्ञानिक सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? 409 का बताइए। देखिए हमारे सोनू सूद जी को, ठीक है। अब जी हम ये हमारे जो 500 क्वेश्चन है इन्हीं का हम एक बार पुनः रिवीजन करवा देंगे, ठीक है, दो तीन, तीन चार वीडियो में, ठीक है। चलिए 11 तारीख से हम लोग का रिवीजन स्टार्ट हो जाएगा, ठीक। चलिए, हाल ही में किस भाषा की मशहूर लेखिका बीना पानी मोहंती का 85 वर्ष की उम्र में निधन हो गया? बताइए। हाल ही में किस भाषा की मशहूर लेखिका बीना पानी मोहंती का जो है 85 वर्ष की उम्र में क्या हो गया? निधन हो गया। तो 410 का बताइए। तो हमारी कौन थी? उड़िया की थी। कौन, कहाँ की थी? उड़िया की थी, ठीक है। उड़िया का मतलब उड़ीसा की, ठीक है, उड़ीसा की, ठीक। उड़ीसा की राजधानी कहाँ है? तो भुवनेश्वर है, भुवनेश्वर, भुवनेश्वर है, ठीक। यहाँ के सीएम कौन है? तो नवीन पटनायक जी हैं, ठीक है, नवीन पटनायक जी, ठीक है। जो हमारी अभी क्या बनी है, राष्ट्रपति बनी है जो है द्रौपदी चंद्र द्रौपदी चंद्र मुर्मू जी, वो कहाँ से बिलोंग करती हैं? तो उड़ीसा की संथाल जनजाति से क्या करती हैं? बिलोंग करती हैं, ठीक है। चलिए 411 बताइए, हाल ही में कौन अपने हर गांव में पुस्तकालय वाला भारत का पहला जिला बना है? हर गांव में पुस्तकालय वाला कौन सा पहला जिला बना, बताइए। 411 का। तो ये बना हमारा जो है जामताड़ा झारखंड। कौन बना है? जामताड़ा झारखंड। झारखंड के सीएम कौन है? हेमंत सोरेन जी हैं, ठीक है, एक जनजाति से आते हैं, ठीक है, हेमंत सोरेन जी, ठीक है, हेमंत सोरेन जी। कोयला भंडारण में सबसे प्रथम स्थान हमारा झारखंड है, ठीक है, और कोयला उत्पादन में कौन सा हमारा? छत्तीसगढ़। ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 412 बताइए, प्रतिवर्ष विश्व मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है? बताइए, प्रतिवर्ष विश्व मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है? 412 का। तो ये मनाया जाता है कब? तो पच्चीस, 25 अप्रैल को प्रतिवर्ष मलेरिया दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट बताइए 413 का, प्रतिवर्ष पूरे भारत में राष्ट्रीय लोक दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय लोक दिवस कब मनाया जाता है? 413 का। तो ये प्रतिवर्ष मनाया जाता है 21 अप्रैल को राष्ट्रीय लोक दिवस के रूप में मनाया जाता है। 414 बताइए, हाल ही में किस टीम से संबंधित खिलाड़ी किरोन पोलार्ड ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया? किरण पोलार्ड किसे खेलते हैं? तो वेस्ट इंडीज से खेलते हैं। किससे खेलते हैं? वेस्ट इंडीज से, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 415 बताइए, हाल ही में प्रौद्योगिकी कंपनी विप्रो के भारत में नए कंट्री हेड कौन बने हैं बताइए। 415 का, तो वो कौन बने हैं? तो हमारे बने हैं सत्य ईश्वरन। कौन बने हैं? सत्य, सत्य ईश्वरन जी बने हैं हमारे क्या है, विप्रो के, ठीक है। विप्रो के जो है कंट्री हेड के रूप में किसे बनाया गया? सत्य ईश्वरन जी को। चलिए 416 बताइए, हाल ही में कौन राज्य का राज्य पर एल रूट सर्वर स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य बनाया है? ठीक है, थोड़ा फास्ट चलते हैं क्योंकि क्वेश्चन ज़्यादा है, ठीक है, इसलिए कवर करना बहुत ज़रूरी है और समय हम लोगों के पास बहुत कम है। 15 को हमारा पेपर स्टार्ट है, सोचिए कितना समय है, और इस चीज़ को रिवीजन भी करना है अभी जो, ठीक। चलिए, हाल ही में कौन सा राज्य एल रूट सर्वर स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य बनाया बताइए। 416, तो 416 का हमारा डी कौन सा है? राजस्थान है, ठीक है। राजस्थान के सीएम बताइए कौन है? तो अशोक गहलोत जी हैं। कौन है? अशोक गहलोत जी, ठीक है, कांग्रेस की सरकार है, अशोक गहलोत जी, ठीक है। और यहाँ की अभी सोजत मेहंदी को क्या मिला? जीआई टैग मिला। सोजत की मेहंदी को क्या मिला है? जीआई टैग मिला, ठीक है, जीआई टैग याद रखेंगे आप लोग, ठीक। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 417 बताइए, प्रतिवर्ष पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस, 24 अप्रैल को क्या मनाया जाता है बताइए? 24 अप्रैल को जो है पंचायती राज दिवस के रूप में मनाया जाता है और 21 अप्रैल को लोक दिवस के रूप में, अभी आप देखें लोक दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। नेक्स्ट चलिए बताइए 418, हाल ही में दिल्ली के नए मुख्य सचिव किसे नियुक्त किया गया है? दिल्ली के मुख्य सचिव कौन नियुक्त किए गए हैं? 418 का बताइए, तो वो बनाए गए हैं कौन? नरेश कुमार जी, ठीक है, नरेश कुमार जी दिल्ली के नए मुख्य सचिव बनाए गए हैं। चलिए 419 का बताइए, हाल ही में किस राज्य में ऑयल द्वारा ऑयल द्वारा भारत का पहला शुद्ध हरित हाइड्रोजन संयंत्र शुरू किया गया बताइए। शुद्ध हरित ओ I L, ठीक है, द्वारा भारत का पहला शुद्ध हरित हाइड्रोजन संयंत्र कहाँ स्टार्ट, स्टार्ट किया गया है? 419 का बताइए, तो 419 का हमारा ए पार्ट असम में स्टार्ट किया गया है, ठीक है। असम की राजधानी कहाँ है? दिसपुर है, ठीक है, असम की राजधानी कहाँ है? दिसपुर है, ठीक। और यहाँ के सीएम कौन है? हेमंत विश्व शर्मा जी। हेमंत, यहाँ के सीएम कौन है? हेमंत विश्व, विश्व शर्मा जी, ठीक है, विश्व शर्मा जी याद रखेंगे आप लोग, ठीक है। देहिंग पटकोई राष्ट्रीय अभ्यारण्य कहाँ पे? ये हमारा वहीं पे। देहिंग हो गया, ओरांग हो गया जो है, ठीक है, काजीरंगा हो गया, एक सिंह, एक सिंह वाले गहने के लिए माजुली, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप जो हमारा असम में ही है, माजुली द्वीप जिसको बोलते हैं, किस नदी पे? ब्रह्मपुत्रा नदी पे है। यहीं पे एन वाटर, वाटर हाईवे जो दूसरा है वो भी हमारा कहाँ पे है? असम में ही है, ठीक। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, अगला क्वेश्चन 420 बताइए, हाल ही में किसी बीमा कंपनी डिजिट इंश्योरेंस का नया एमडी एंड सीईओ नियुक्त किया गया बताइए। थोड़ा सा कट गया है तो इसको एडजस्ट कर, 420 का बताइए, तो 420 का क्या हो जाएगा?
जल्दी बताइए। तो हमारे जसलीन कोहली जी बने हैं, ठीक है। कौन? जसलीन कोहली जी बने हैं किसके? डिजिट इंश्योरेंस के, ठीक है, एक बीमा कंपनी है, ठीक। चलिए नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आप बताइए 421 का। हाल ही में भारतीय दलहन एवं अनाज संघ आईपीजीए के नए अध्यक्ष कौन बने बताइए। दलहन अनुसंधान बता दीजिए कहाँ पे है, दलहन अनुसंधान ये भी बता दीजिए कहाँ पे है। ये हमारा कहाँ पे है? कानपुर में, ठीक है, उत्तर प्रदेश के कानपुर में, याद रखिएगा दलहन अनुसंधान केंद्र, ठीक है। ये कौन बने हैं 421 का? ये कौन बने हैं जल्दी बताइए। तो ये बने हमारे जो है बिमल कोठारी जी बने हैं, भारतीय दलहन अनुसंधान संघ के अध्यक्ष बने। 422 का बताइए। प्रतिवर्ष विश्व लीवर दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष विश्व लीवर दिवस बताइए, प्रतिवर्ष विश्व लीवर दिवस जो हम 19 अप्रैल को मनाते हैं, 22 को पृथ्वी दिवस के रूप में, ठीक है, पृथ्वी दिवस के रूप में, ठीक है, पृथ्वी दिवस का। 22 मार्च को जल दिवस के रूप में, 22 मार्च जल दिवस, ठीक है, 22 मई जैव विविधता दिवस, ठीक है, याद रखिएगा तीनों। <clears throat> चलिए नेक्स्ट बताइए, क्वेश्चन नंबर 423, हाल ही में प्रफुल्ल कर का प्रफुल्ल कर का तिरासी वर्ष की उम्र में क्या निधन हो गया, वह एक क्या थे? 423, तो वह एक क्या थे? गीतकार थे। प्रफुल्ल कर क्या थे? गीतकार थे। चलिए नेक्स्ट बताइए 424, ठीक है, हाल ही में भारत के अगले थल सेना प्रमुख और कौन नियुक्त किए गए हैं? थल सेना के जो प्रमुख हैं उन्हें कौन बना, किसको बनाया गया? तो मनोज पांडे जी को बनाया गया। किसको बनाया गया? मनोज पांडे जी को थल सेना का प्रमुख बनाया गया है, ठीक है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 425 बताइए। हाल ही में किस शहर में रेडियो अक्ष नाम से नेत्रहीनों के लिए जो है भारत का पहला रेडियो चैनल स्टार, रेडियो अक्ष नाम से नेत्रहीनों के लिए जो है पहला रेडियो चैनल शुरू किया गया है, बताइए कौन सा शहर शुरू किया? 425 का। ये हमारा क्या है? नागपुर महाराष्ट्र का, ठीक है, नागपुर महाराष्ट्र। यही इसी नागपुर में हमारा क्या है? कपास अनुसंधान संस्थान है, ठीक है, कपास अनुसंधान संस्थान है, याद रखिएगा आप लोग, ठीक है, अनुसंधान संस्थान है, नागपुर महाराष्ट्र में पड़ता है, ठीक। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 426, 15 अप्रैल 2022 को किस राज्य ने अपना 75वां स्थापना दिवस मनाया, बताइए। 15 अप्रैल 2022 को किस देश ने अपना 75वां स्थापना दिवस मनाया, बताइए। 426 का। तो हमारा राज्य कौन सा है? तो राज्य हमारा हिमाचल प्रदेश है, ठीक है। एलपीजी युक्त हमारा राज्य कौन बना है? यही बना है। यहीं पर पर्यटन मंत्रियों की क्या हुई है? पर्यटन मंत्रियों की क्या हुई? बैठक हुई है। ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है पर्यटन मंत्रियों वाला, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन 427 बताइए।
प्रतिवर्ष विश्व कला दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष विश्व कला दिवस कब मनाया जाता है? 427 का। तो प्रतिवर्ष विश्व कला दिवस जो हम मनाते हैं 15 अप्रैल को मनाते हैं। कब मनाते हैं? प्रतिवर्ष विश्व कला दिवस 15 अप्रैल को। चलिए 428 बताइए, हाल ही में किस देश को वर्ष 2023 के street child cricket world cup से वर्ल्ड कप की मेजबानी करेगा? मतलब street child cricket world cup को की मेजबानी कौन सा देश करेगा? 428 बताइए जल्दी। 428 का हमारा क्या आ जाएगा? भारत देश करेगा, ठीक है। कौन करेगा? भारत देश करेगा, ठीक है। चलिए 429 बताइए, हाल ही में किसे EY entrepreneur of the year 2021 का सम्मान दिया गया? एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर 2021 का पुरस्कार किसे दिया? नीता अंबानी, आदित्य मिश्रा, रितेश अरोड़ा या फाल्गुनी नायर जी को? 429 का बताइए। ये बनी है कौन? फाल्गुनी नायर जी, ठीक है। फाल्गुनी नायर जी को एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर 2021 से सम्मानित किया गया। चलिए 423 बताइए। 430 प्रतिवर्ष विश्व धरोहर दिवस कब मनाया जाता है? बताइए, प्रतिवर्ष विश्व धरोहर दिवस कब मनाया जाता है? तो 430 का आप लोग आंसर बताइए। 430 का तो क्या हो जाएगा हमारा? 8 अप्रैल को प्रतिवर्ष विश्व धरोहर दिवस मनाया जाता है। टोटल भी भारत में कितनी विश्व धरोहर हैं? तो टोटल 40 हो चुकी हैं, ठीक है। अभी जो उनतालीसवीं बनी है कौन बनी है बताइए? और चालीसवीं, चालीसवीं जो बनी है धौलावीरा, ठीक है। कौन बना है? धौलावीरा, ठीक है। धौलावीरा जो हमारा कहाँ पड़ता है? गुजरात में, ठीक। और उनतालीसवीं बताइए आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं देखूंगा उनतालीसवीं किसको किसको याद है, कमेंट में बताइए फटाफट, ठीक। चलिए 431 बताइए, प्रतिवर्ष विश्व हीमोफीलिया दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष विश्व हीमोफीलिया दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष विश्व हीमोफीलिया दिवस जो 7 अप्रैल को मनाया जाता है, ठीक है, सॉरी 17 अप्रैल को, ठीक। 432 का तमिलनाडु सरकार ने हाल ही में किस तारीख को प्रतिवर्ष समानता दिवस, तमिलनाडु सरकार ने किस तारीख को समानता दिवस मनाने का, मनाने की घोषणा की है? तो की है जो है 14 अप्रैल को समानता दिवस के रूप में मनाया जाएगा, ठीक है। 14 अप्रैल को किस दिवस के रूप में? समानता दिवस के रूप में। चलिए अगला बताइए 433 प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व अनाज दिवस कब मनाया जाता है? बताइए 433 का प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व अनाज दिवस कब मनाया जाता है? 433 का बताइए। तो ये मनाया जाता है 16 अप्रैल को विश्व अनाज दिवस के रूप में मनाया जाता है। चलिए 434 प्रतिवर्ष पूरे भारत में अंबेडकर जयंती कब मनाई जाती है? तो 14 अप्रैल को ही मनाई जाती है अंबेडकर जी की जयंती। संविधान के निर्माता कौन थे? तो बताइए। प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन? बाबा भीमराव। प्रारूप समिति के क्या थे? प्रारूप समिति के क्या थे? अध्यक्ष थे, ठीक है। प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। इसमें सदस्यों की संख्या कितनी थी? तो इनको लेकर के 7 सदस्य थे, ठीक है, प्रारूप समिति में, ठीक।
चलिए, और इन्होंने अनुच्छेद जो आर्टिकल जो है 32 को क्या कहा था? संविधान की आत्मा कहा था। इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट बताइए 435, हाल ही में किस पुरुष खिलाड़ी को मार्च 2022 के लिए ICC player of the month, मतलब मार्च का प्लेयर ऑफ द मंथ किसे चुना गया है? 435 का बताइए जल्दी आंसर। तो ये चुने गए हैं बाबर आजम। कहाँ के हैं? पाकिस्तान के, ठीक है। बाबर आजम कहाँ के हैं? पाकिस्तान के हैं, ठीक। चलिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन 436, हाल ही में संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी के नए अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? तो मनोज सोनी जी बनाए गए हैं। किसके? यूपीएससी के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है किसको? मनोज सोनी को। याद रखेंगे ये सब अपॉइंटमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन। नवाज शहबाज शरीफ भारत के किस पड़ोसी देश के प्रधानमंत्री बने हैं? तो ये पाकिस्तान के बने हैं, ठीक है। पाकिस्तान की कैपिटल कहाँ है? इस्लामाबाद है, ठीक है। कहाँ है? इस्लामाबाद है। चलिए नेक्स्ट बताइए 438, हाल ही में कौन सा आईपीएल क्रिकेट में रिटायर्ड आउट होने वाले पहले खिलाड़ी बने हैं? बताइए, रिटायर्ड आउट होने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने? जल्दी बताइए। 438 का ये बने हैं हमारे कौन? रविंद्र चंद्रन अश्विन जी बने, पहले खिलाड़ी बने जो क्या रिटायर्ड आउट हुए। ये कौन सा संस्करण था आईपीएल का? तो ये पंद्रहवां संस्करण था, ठीक है। पंद्रहवां संस्करण जीता कौन था? गुजरात, ठीक है। गुजरात के, गुजरात का जो गुजरात टीम थी उसके कैप्टन कौन थे? बताइए, बताइए जल्दी बताइए। हार्दिक पांड्या थे, ठीक है। हार्दिक पांड्या। टोटल टीम कितनी थी? 10 थी। स्पॉन्सर कौन था? जो टाटा टाइटल टाटा था, ठीक है। हाल ही में किस ड्राइवर ने F one Australian grand prix 2022 race जीता? एफ वन, एफ वन जो है ऑस्ट्रेलियन ग्रांड प्रिक्स 2022 कौन जीता है? चार सौ उनतालीस का। तो ये जीते हैं कौन? जॉर्ज चार्ल्स लेक्लर, ठीक है, चार चार्ल्स लेक्लर, ठीक है। नेक्स्ट बताइए अगला क्वेश्चन 440, हाल ही में कौन जंगली जानवरों को कानूनी अधिकार देने वाला दुनिया का पहला देश बना? बताइए। जंगली जानवरों को कानूनी अधिकार देने, आईएमपी है, इसको नोट करिएगा, ये पूछ सकता है, ठीक है। चलिए 440 का जल्दी बताइए। तो ये हमारा कौन बना है? इक्वाडोर बना है, ठीक है, इक्वाडोर बना है, ठीक। नेक्स्ट 441, प्रतिवर्ष भारत में राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस कब मनाया जाता है? 441 का ये हमारा जो है 11 अप्रैल को राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 442 बताइए। हाल ही में किसे प्रथम लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार से किसे नवाजा गया है? तो हमारे जो है पीएम हैं जो नरेंद्र मोदी जी को लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, ठीक है। चार सौ तिरालीस, प्रतिवर्ष विश्व होम्योपैथिक दिवस कब मनाया जाता है? चार सौ तिरालीस का बताइए, ग्यारह अप्रैल को, दस अप्रैल को, नौ अप्रैल को या फिर बारह अप्रैल को, ठीक है। देखता हूँ कौन कौन बताता है। हीमो बताइए चार सौ तिरालीस का, जल्दी बताइए कमेंट में, जल्दी जल्दी कमेंट करिए फटाफट। तो ये हमारा कौन सा है? दस अप्रैल को मनाया जाता है विश्व होम्योपैथिक दिवस, ठीक है, दस अप्रैल को, याद रखिएगा। नेक्स्ट बताइए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार सौ चौवालीस, प्रतिवर्ष विश्व स्वास्थ्य दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो डब्ल्यू एच ओ की स्थापना सात अप्रैल को हुई थी, सात अप्रैल, सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को डब्ल्यू एच ओ की क्या होती है? स्थापना होती है, ठीक है। डब्ल्यू एच ओ को वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है? जेनेवा में, ठीक, कहाँ पे है? जेनेवा में। संस्था से भी ये क्वेश्चन जरूर पूछेगा, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार सौ पैंतालीस बताइए, चौंसठवां ग्रैमी अवार्ड में किसने बेस्ट न्यू आर्टिस्ट का अवार्ड जीता है? चार सौ पैंतालीस का, ये कौन जीता है बताइए? ये जीते हैं जो है ओलिविया रोड्रिगो, ओलिविया रोड्रिगो जी जीते हैं, ठीक है, ओलिविया रोड्रिगो, ठीक है। चार सौ छियालीस, हाल ही में किस टेनिस खिलाड़ी ने Miami open, Miami open, Miami open पुरुष एकल का खिताब जीता बताइए? कार्लोस अल्कराज ने, कैमरान नौरी ने, कैस्पर रूड ने या डेनिस सापोवालोव ने? बताइए कौन जीता है चार सौ छियालीस का, जल्दी बताइए चार सौ छियालीस का ये कौन बने हैं? कार्लोस अल्कराज ने, ठीक है, कार्लोस अल्कराज ने, ठीक। चार सौ सैंतालीस बताइए, किस क्रिकेट टीम ने हाल ही में आईसीसी वुमेन वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस का खिताब जीता है? बताइए कौन जीता है चार सौ सैंतालीस का? England, New Zealand, Bharat, Australia. तो चार सौ सैंतालीस का क्या आ जाएगा? तो हमारा ऑस्ट्रेलिया देश जीता। किसको हराया था? उप विजेता कौन था? इंग्लैंड था। इंग्लैंड ये क्या था? उप विजेता था, ठीक है। विजेता कौन था? ऑस्ट्रेलिया था, याद रखेंगे आप लोग जो वोमेन वाला। और चार सौ अड़तालीस बताइए, हाल ही में किसे दिल्ली मेट्रो कॉरपोरेशन डी एम आर सी का नया प्रबंधक नियुक्त किया गया है? चार सौ अड़तालीस, जल्दी बताइए। तो ये बनाए गए हैं कौन? विकास कुमार। कौन बने हैं? विकास कुमार जी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बताइए चार सौ उनतालीस का, हाल ही में किसे वर्ष दो हज़ार इक्कीस का सरस्वती सम्मान दिया गया? बताइए चार सौ उनचास का तो किसे दिया गया? ये दिया गया है किसको? तो रमेश दरस मिश्र जी को सरस्वती सम्मान से क्या किया गया? सम्मानित किया गया है, ठीक है। राम दरस मिश्र जी को, रमेश दरस नहीं, राम दरस मिश्र जी को। चलिए चार सौ पचास, हाल ही में विक्टर ओरबॉन किस देश की चौथी प्रधानमंत्री बनी है? बताइए। विक्टर ओरबॉन किसकी बनी है? तो हंगरी की। कहाँ की बनी है? विक्टर ओरबॉन कहाँ की बनी है? हंगरी की। चार सौ मोस्ट इंपॉर्टेंट है, महिला से एक क्वेश्चन जरूर रहेगा जिसकी नियुक्ति हुई है, उससे हंड्रेड परसेंट एक क्वेश्चन रहेगा। आप लोग इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए। चार सौ पचास वाला क्वेश्चन पूछेगा जो, हंगरी की कौन बनी है? विक्टर ओरबॉन बनी है, ठीक है, याद रहेगा ना, कौन बनी है? विक्टर ओरबॉन, ठीक है, हंगरी की। विक्टर हंगरी, विक्टर हंगरी, ऐसे करके याद कर लीजिए। ऑस्कर अवार्ड दो हज़ार बाईस में किसे सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फीचर फिल्म से सम्मानित किया गया? ऑस्कर अवार्ड जो है दो हज़ार बाईस का बताइए। West Side Story, the Kashmir File, अंतर्राष्ट्रीय फीचर फिल्म का पुरस्कार कौन? The Suicide Squad, Drive My Car, Drive My Car बताइए कौन? इक्यावन का, चार सौ इक्यावन का थे हमारा सी ड्राइव माई कार, ठीक है। चौरानवेवां ऑस्कर अवार्ड है, चौरानवेवां ऑस्कर अवार्ड था, ठीक। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार सौ बावन। हाल ही में प्रमोद सावंत किस देश के चौथी लगातार दूसरी बार मुख्यमंत्री बने हैं? तो हमारे कहाँ के बने हैं? गोवा के, ठीक है। कहाँ के बने बने सीएम जो है? गोवा के, ठीक है, याद रहेगा ना। गोवा की राजधानी कहाँ है? पणजी है, ठीक है, पणजी है, ठीक है, पणजी है, याद रखिएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार सौ तिरपन। हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी ने स्विस ओपन बैडमिंटन चैंपियन में महिला का पदक कौन जीता है? तो ये हमारी स्विस महिला ओपन बैडमिंटन में जो है पीवी सिंधु जी ने जीता है, ठीक है। एकल का खिताब कौन जीता? पीवी सिंधु जी ने, ठीक। चलिए नेक्स्ट बताइए, चार सौ चौवन सिंगापुर ओपन भी इन्होंने जीता है। सैयद मुश्ताक बैडमिंटन ट्रॉफी भी इन्होंने ही जीता है। हाल ही में केंद्र सरकार ने किस दिन को राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? किस दिन को राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की गई है? चार सौ चौवन, तो ये मना पाँच अक्टूबर को राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस, याद रखेंगे, पाँच अक्टूबर को राष्ट्रीय डॉल्फिन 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 दिवस, ठीक है। इसके संकटग्रस्त क्षेत्र में भी इसको शामिल किया गया है, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन चार सौ पैंतालीस, चार सौ पचपन, सॉरी चार सौ पचपन। भारत के नए, हाल ही में भारत के नए विदेश सचिव कौन बनाए गए हैं बताइए? चार सौ पचपन का, तो ये बनाए विनय मोहन क्वात्रा जी, ठीक है, विनय मोहन क्वात्रा जी। चलिए N A B H A के नए अध्यक्ष बताइए, N A B A H के नए अध्यक्ष कौन बनाए गए? चार सौ छप्पन बताइए, तो ये बनाए गए हैं महेश वर्मा जी। कौन बनाए गए? महेश वर्मा जी। चलिए नेक्स्ट बताइए, क्वेश्चन नंबर थोड़ा सा ब्लर है, एडजस्ट कर लीजिएगा। हाल ही में कौन भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जी एस आई के नए महानिदेशक बने हैं बताइए? Doctor P Sinha, doctor K ना Nagar, doctor S Raju, doctor T Varun, बताइए चार सौ सत्तावन का। तो ये कौन बनाए गए हैं चार सौ सत्तावन का? तो ये बनाए गए डॉक्टर एस राजू जी, ठीक है। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के जी एस आई बने हैं डॉक्टर एस राजू। हाल ही में किसी B C C I B C B B C Indian sport women of the year दो हज़ार इक्कीस का किताब कौन जीता? कोनेरू हम्पी, पीवी सिंधु, मीराबाई चानू, शेफाली वर्मा, बताइए कौन जीती? चार सौ अट्ठावन का, तो वो जीती हैं मीराबाई चानू। बी बी सी का स्पोर्ट वुमेन अवार्ड दो हज़ार इक्कीस कौन जीता है? मीराबाई चानू। चलिए नेक्स्ट बताइए, इकतीस मार्च को पूरे भारत में आनंदी गोपाल जोशी का जन्मदिवस मनाया जाता है, वह थी क्या थी बताइए? चार सौ उनसठ का, तो वह एक क्या थी? भारत की पहली महिला डॉक्टर थी, ठीक है। आनंदी गोपाल जोशी भारत की पहली महिला क्या थी? डॉक्टर थी, याद रखिएगा आनंदी जोशी जी। प्रतिवर्ष राजस्थान स्थापना दिवस कब मनाता है बताइए? चार सौ साठ का, जल्दी बताइए चार सौ साठ का। तो एक कब मनाता है? तो 30 मार्च को राजस्थान अपना स्थापना दिवस के रूप में मनाता है। सीएम कौन है? गहलोत जी हैं। सोजत की मेहंदी को जीआई टैग मिला है, ठीक है। पिंक सिटी जयपुर जिसकी क्या है? राजधानी है, ठीक है। भारत का भारतीय मूल के व्यक्ति अमेरिकी कैरियर सेवा कंपनी फेडेक्स फेडएक्स के नए सीईओ कौन बने? फेडेक्स फेडेक्स के नए सीईओ कौन है? यशपाल प्रजापति, ऋतिक वर्मा, राज सुब्रमण्यम, नीतीश कुमार। बताइए, नीतीश कुमार तो सीएम बने हैं कहाँ के? बिहार के। बिहार के क्या बने हैं? सीएम। बताइए चार सौ इकसठ का, चार सौ इकसठ का जो है कौन सा हो जाएगा? जल्दी बताइए आप लोग। तो हमारा बी पार्ट राज सुब्रमण्यम जी, ठीक है, राज सुब्रमण्यम जी। चलिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है बताइए? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का चार सौ बासठ का बताइए। तो ये मनाया जाता है एक अप्रैल को। रिजर्व बैंक ऑफ आरबीआई की स्थापना जो है एक अप्रैल 1935 में हुई थी हमारी आरबीआई की स्थापना, ठीक है, एक अप्रैल अप्रैल 1935 को, ठीक है। इसका राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? तो उन्नीस सौ उनचास में इसका क्या हो गया था? राष्ट्रीयकरण हो गया था, ठीक है। वर्तमान में अभिकांत कांत इसके क्या है? अमिताभ कांत इसके क्या है? गवर्नर हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बताइए, एक अप्रैल को किस राज्य ने राज्य का स्थापना दिवस होता है? तो सबको पता है उड़ीसा का जो है एक अप्रैल को उत्कल दिवस के रूप में भी मनाता है उड़ीसा, ठीक है। चलिए चार सौ चौंसठ बताइए, एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप हमारा व्हीलर द्वीप का नाम चेंज करके क्या एपीजे अब्दुल कलाम कर दिया गया है, ठीक है, वो भी हमारा कहाँ? उड़ीसा में ही है। आईपीएल क्रिकेट में अब तक के सबसे ज़्यादा विकेट सात सौ इकहत्तर लेने वाले गेंदबाज बने Andrew Tye, Jasprit Bumrah, Dwayne Bravo या मोहम्मद शमी। चार सौ चौंसठ का हमारा क्या हो जाएगा? तो डी, ड्वेन ब्रावो सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले क्या बन गए? खिलाड़ी बन गए, ठीक है। हाल ही में किस राज्य के पूर्व मंत्री रहे भीम बहादुर गुरुंग का तिरानवे वर्ष की अवस्था में क्या हो गया? निधन हो गया, बताइए वो कहाँ के थे? चार सौ पैंसठ का, तो वो थे हमारे सिक्किम के, ठीक है, भीम बहादुर गुरुंग जी, ठीक है। यहीं पे हमारी कौन सी कंचनजंगा चोटी है, कंचनजंगा, ठीक है, पचासी छियासी मीटर की क्या है हमारी ये चोटी है, ठीक है, पचासी छियासी मीटर की नेपाल और भारत के क्या है बॉर्डर पे स्थित है। चलिए नेक्स्ट बताइए, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार सौ छियासठ, हाल ही में किस राज्य में भारत का पहल, पहली स्टील सड़क बनाई गई? बताइए, हाल ही में भारत में कहाँ पर पहली स्टील सड़क का निर्माण किया गया? वो किया गया कहाँ पे? गुजरात में। पहली स्टील सड़क का निर्माण कहाँ? गुजरात में, ठीक है, स्टील सड़क है, याद रखेंगे कहाँ पे? गुजरात में। चलिए नेक्स्ट बताइए चार सौ सड़सठ, हाल ही में किस देश की पहली महिला विदेश मंत्री मेडलीन अल्ब्राइट का चौरासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया? चार सौ सड़सठ बताइए, चार सौ सड़सठ, चार सौ सिक्स सेवन का कौन सा सही आंसर होगा? तो ये हमारी कौन बनी है? अमेरिका की थी, ठीक है, मेडलिन अल्ब्राइट चौरासी वर्ष की उम्र में क्या हो गया? निधन हो गया। चलिए बताइए चार सौ अड़सठ, तीसरे राष्ट्रीय जल पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ श्रेणी में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा? तो ये हमारा उत्तर प्रदेश रहा। कौन रहा? उत्तर प्रदेश जो सर्वश्रेष्ठ रहा, ठीक है, याद रहेगा ना। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, जल पुरस्कार पाने वाला सर्वश्रेष्ठ राज्य कौन सा रहा? उत्तर प्रदेश। नीति आयोग द्वारा किस संस्था के साथ इंडियन एग्रीकल्चर टूवर्ड्स 2030 पुस्तक का विमोचन किया गया? बताइए। यूएनईपी, एफएओ, नाबार्ड की स्थापना उन्नीस सौ बयासी में, यूएनईपी की कहाँ उन्नीस सौ बहत्तर में, एफएओ का 1945 में, ठीक है। आईएसएम आईसीएआर का बताइए कब हुई थी? आप लोग बताइए इसकी स्थापना। नीति आयोग की एक, एक जनवरी, एक जनवरी कब? 2015 को। ये सारी पांच ठो मैं यहाँ पे बता दिया सिर्फ स्थापना से, ठीक है, इस चीज़ को आप लोग याद रखिए। आईसीएआर का आप बताएंगे कब हुई थी। चार सौ उनहत्तर का बताइए, चार सौ उनहत्तर का कौन सा पार्ट हमारा क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। तो एफ ए ओ के साथ क्या की थी? करार किया था, विमोचन किया था, ठीक है, चार सौ दो हज़ार तीस में। नेक्स्ट बताइए क्वेश्चन नंबर चार सौ सत्तर बताइए, किस राज्य के जिंगकिंग जरी या लिविंग रूट ब्रिज के यूनेस्को में, तो लिविंग रूट ब्रिज हमारा कहाँ पे स्थित है बताइए? तो हमारा मेघालय में है, ठीक है, मेघालय में हमारा स्थित है। यहीं पे हमारी क्या उमियम झील भी है, सबसे स्वच्छ झील उमियम झील। गारी खासो जयंतियाँ हमारी कहाँ पे पाई जाती हैं? यहाँ की जनजातियाँ गारो, खासी जयंतियाँ और पहाड़ियाँ भी हैं हमारी कहाँ की? मेघालय की। सबसे ज़्यादा वर्षा कहाँ पे होती है? गारो खासी, खासी पहाड़ी पर होती है, जहाँ मानसीराम और चेरापूंजी हमारे क्या हैं, दो शहर हैं जो मेघालय के। भारत का पहला विश्व शांति केंद्र कहाँ स्थापित किया जा रहा है? चेन्नई, गुरुग्राम, हैदराबाद या पुणे? चार सौ इकहत्तर बताइए। चार सौ इकहत्तर तो हमारा गुरुग्राम में विश्व शांति केंद्र स्थापित किया जाता है। गुरुग्राम कहाँ पड़ता है? तो हमारा हरियाणा में पड़ता है, ठीक है, कहाँ पे? हरियाणा में। यहाँ के सीएम कौन है? मनोहर लाल खट्टर जी हैं, ठीक है। भारतीय रेलवे ने अपने डिवीजन में पहला नीति, नीति Shakti multi modal cargo terminal GCT चालू किया है, बताइए कहाँ पे? चार सौ बहत्तर का। तो चार सौ बहत्तर का कहाँ है? तो हमारा सी है, ठीक है, तो कहाँ है? सी, आसनसोल। आसनसोल में जी कार्गो टर्मिनल क्या किया? स्टार्ट किया, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार सौ तिहत्तर बताइए। अपशिष्ट इस्पात से बनी पहली सड़क परियोजना भारत के किस शहर में शुरू की गई? अपशिष्ट इस्पात से बनी भारत की पहली सड़क परियोजना किस शहर में जो है, भारत के किस शहर में स्टार्ट की गई? चार सौ तिहत्तर का। तो हमारे कहाँ पे? सूरत में स्टार्ट की गई। अपशिष्ट से बनी हुई स्टील की पहली सड़क कहाँ पे बनी है? ये भी हमारी सूरत में ही। नीति आयोग के निर्यात तैयारी सूचकांक दो हज़ार किस राज्य शीर्ष पर रहा? शीर्ष स्थान कौन सा हासिल किया? तो हमारा गुजरात, ठीक, कौन सा राज्य? गुजरात, ठीक है। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन आप लोग चार सौ पचहत्तर बता दीजिए। कल हम लोग जो है चार सौ पचास क्वेश्चन, पाँच सौ पचास क्वेश्चन करके फिर पुनः इसका रिवीजन स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। चलिए चलते हैं। भारतीय, भारत का कौन सा राज्य बेहतर मृदा स्वास्थ्य के लिए कार्बन तटस्थ खेती शुरू करने वाला देश का पहला राज्य बनने के लिए तैयार है? चार सौ पचहत्तर का।
तो केरल, तमिलनाडु, महाराष्ट्र या उत्तर प्रदेश। 475, तो ये हमारा कौन बना है बताइए जल्दी। तो ये हमारा बना केरल। मृदा स्वास्थ्य के लिए कार्बन तटस्थ खेती करने के लिए कौन बना है? तो यही ग्राफीन, ग्राफीन पाला ग्राफीन केंद्र कहाँ पे खोला गया है? ये भी हमारा जो है केरल में ही खोला गया है, ठीक है। पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ हमारा? तो केरल में है, ठीक। तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। और हमारा एक और चैनल है Indresh सर ब्लॉग के नाम से, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, उसको भी आप लोग क्या कर, कर दिया करिए, सब्सक्राइब कर दिया करिए। और अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो Indresh GS, Indresh GS जो है, एक मिनट, Indresh जो है, Indresh GS Classes नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है, उस पर आप लोगों को पीडीएफ वहाँ प्रोवाइड कर दी जाती है। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक किया करिए, चैनल को सब्सक्राइब भी किया करिए। बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, आप लोगों को पता ही होगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।